दोस्तों bssc cgl pt का पेपर आपने दिया होगा, ठीक है। दो तीन दिन पहले ही तेईस चौबीस को पेपर हुआ था। तो देखिए, चीटिंग की बात मैं हटा देता हूँ कि चीटिंग हुई भी है या नहीं भी हुई है। एक जनरल जो क्वेश्चन आए थे और एक जनरल कैंडिडेट यानी कि एवरेज कैंडिडेट कितना ला सकते हैं, उसका यहाँ पे मैं कट ऑफ निर्धारित किया हूँ। हो सकता है कि इंक्वायरी के बाद ये एग्ज़ाम कैंसिल भी हो सकता है, जिस शिफ्ट में आपका चीटिंग का जो है वो सिनेरियो आया होगा, इंक्वायरी चल रही है, बहुत सारे पकड़े भी गए हैं, तो हो सकता है कि रद्द भी हो जाए उस पर्टिकुलर शिफ्ट का, या जितने भी शिफ्ट है क्या उसमें सभी में जो है वो चीटिंग हुई है, तो वो तो इंक्वायरी के बाद ही निकल के सामने आएगी। लेकिन फिर भी अगर हम मान लें कि चीटिंग नहीं हुई है, फेयर एग्जाम हुआ है, तो कितना कट ऑफ जा सकता है, एक एवरेज मैं निकालने की कोशिश कर रहा हूँ। देखिए, आपको भी पता है कि 150 क्वेश्चन था, चार नंबर का एक क्वेश्चन था, लेकिन हम 150 को एक नंबर से आ, मतलब कि एक 150 क्वेश्चन को एक एक नंबर हम मान लेते हैं, तो उसके अकॉर्डिंग यूआर में अगर आप काट पीट के 110 नंबर ला रहे हैं, फीमेल है तो 106 नंबर, बीसी में यानी कि बी सी वन की हम बात करें तो 106 नंबर और 101 नंबर फीमेल में, और ई बी सी है एक्सट्रीमली बैकवर्ड कास्ट है यानी कि बी सी टू है तो 101 नंबर मेल में और फीमेल में छियानवे नंबर, एस सी है तो छियानवे और फीमेल है तो 90 नंबर, एस टी है तो इक्यानवे और 83। तो ये ही कट ऑफ रह सकते हैं अगर एक ही शर्त है कि इसमें चीटिंग ना हुआ हो। चीटिंग हुआ हो तो वो 130 भी 40 भी जा सकता, वो मैटर नहीं करता है कि आप कितना बना के आए हैं। अंदर कुछ भी किया जा सकता है, जब पेपर पहले से ही किसी को दे दिया जाए और सिर्फ रंगना रहे तो कुछ भी हो सकता है। एक चीट लेके जाना है, चीट भी कोई चेक नहीं करता था, हम तो मेरे एग्जाम सेंटर पे तो कुछ भी चेक नहीं हुआ, बस जाओ लिख के आओ, पता नहीं कि एग्ज़ाम हो रहा है या सिर्फ खाना पूर्ति हो रहा है, पंगत पे जाके बैठ के खा के चलाना है। तो इस तरीके से बिहार की व्यवस्था क्या किया जा सकता है। इसलिए बिहार के एग्ज़ाम में कभी भी कतई भी विश्वास नहीं हुआ है मेरे को। मैं बिहार गवर्नमेंट का एग्ज़ाम के थ्रू ही जॉब कर रहा हूँ, लेकिन फिर भी मुझे कभी भी बिहार गवर्नमेंट में विश्वास नहीं है, क्योंकि 2014 के वैकेंसी जाके अभी ज्वाइनिंग दिया है और वो भी कितने लाठी खाने के बाद। तो चीज़ें यहाँ पे सीधे तरीके से तो कुछ भी नहीं होगी। आप सोच रहे हैं कि एग्ज़ाम दिए, क्वालिफाई किए और जॉब मिल गई। बिहार में ऐसा कभी नहीं होता। एग्ज़ाम दो, उसके बाद पेपर कैंसिल होगा, फिर लाठी खाओ, फिर एग्ज़ाम होगा, फिर लाठी खाओ, फिर पेप ये एग्ज़ाम होगा, मतलब कि रिजल्ट निकालने के लिए फिर लाठी खाओ, फिर ज्वाइनिंग के लिए केस करो, ये वो ये सब चीज़ें बिहार के भर्ती जो प्रोग्राम चलता है ना नौटंकी, वो सब में लगा रहता है। यहाँ पे एग्ज़ाम सिर्फ मेंस और सीजीएल नहीं होता है, यहाँ पे मेंस सीजीएल प्लस लाठी प्लस गैस की फुहार, क्या क्या केस मुकदमा, मतलब कि तमाम चीज़ें, हड़ताल, भूख, ट्विटर कैंपेन, तमाम चीज़ें इसको इंक्लूड कर लीजिए। पता नहीं कितने फेज में ये सब चीज़ें चलती रहती है। तो कोई बात नहीं, जिस माहौल में हम लोग हैं उस माहौल में ही जीना पड़ेगा। तो देखते हैं क्या होता है। बट अगर इतना लाते हैं तो अगर फिर एग्ज़ाम हुआ तो इतना तक तो आपका क्लियर हो ही जाएगा, ठीक है। देखते हैं क्या होता है। कोई भी और भी एग्ज़ाम हो उसके लिए बने रहेगा चैनल के साथ, चैनल पे मैं अपडेट देता रहूँगा, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद।